सिंग राशीफल 2024, नमस्ते आस्ट्रयोगी में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत अभिनंदन है। आपके लिए लेकर आए हैं साल 2024 का वार्शिक राशीफल जिसमें आप अपने लव, फैमिली, करियर, फिनांस और अपने परिवार से जुड़ी वो हर जानकारी प्राप्त करेंगे जो 2024 में आपके लिए जरूरी है। आज हम आपके लिए साल 2024 का सिंग राशी का वार्शिक राशीफल लेकर आए हैं। हम आपके आने वाले साल में आप सभी की सुख समृधी की कामना करते हैं। साल 2024 आपके लिए बहुत कुछ नया लेकर आएगा जिसकी आपने उमीद भी नहीं की होगी। साल 2024 के पहले महीने से आपको अपने हर काम में आश्चर जनक परिणाम देखने को मिलेंगे। आप अपने ऑफिस में प्रवेश करते हुए बहुत सकारात्मक दिखेंगे। 2024 में सभी ग्रह परिवर्तन होंगे और आपके पक्ष में होंगे। विशेश रूप से साल 2024 के बाद के 6 महीने आपके लिए बहुत अधिक आश्चर जनक होंगे। आईए अब जानते हैं सिंग राशी के लोगों के लिए क्या कहता है वार्शिक राशी फल 2024। साल 2024 आपके लिए एक सफल साल होगा और आपको वो सब कुछ मिलेगा जिसकी आपने पिछले सालों में कामना की है। भाग्य, सफलता, शिक्षा, विवा और करियर के ग्रेब रहस्पती पूरे साल आपके पक्ष में रहेंगे और आपके जीवन के हर पहलू में आपको अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। आपके लिए ये साल बहुत ही भाग्यशाली थाबित होगा। आपको हर नए बिजनस में, अपने पर्सनल जीवन में या अपनी शिक्षा या कॉंपटिटिव परिक्षा में अपने भाग्य का साथ मिलेगा। साल दो हजार चॉबिस आपके पारिबारिक जीवन के शानदार नजर आ रहा है। आपके लाइफ पार्टनर और फैमिली के सभी सदस्यों के बीच शान्ती और सदभावना होगी। आपके कुंडली में फैमिली के साथ धार में क्या विदेश यात्राएं हो सकती हैं। अब जानते हैं सिंग राशी वालों की पर्सनल लाइफ कैसी रहने वाली है। सिंग राशी के लोग अपनी ताकत, उग्र रवये, निडर और बहादूर सुभाव के लिए प्रसिद्ध होते हैं। आपका नेचर बहुत ही चंचल और आप करशक होता है, जो लोगों को आपकी और खीट सकता है। आपके जीवन में सूरे के होने से अच्छी चमक हो सकती हैं और आप लोगों के जीवन में एनरजी ला सकते हैं। आईए अब जानते हैं कि विद्ध और करियर की दृष्टी से ये साल कैसा रहने वाला है। आपके लिए ये साल लगबग हर तरह से लाब दायक रहने वाला है। इस साल आपकी आर्थिक स्थीरता और करियर में वृद्धी होगी, साथ ही इस साल आपको लाब दायक निवेश का मौका मिलेगा। एक शुबसंगेत ये भी है कि इस साल आपका स्वास्त सुधरेगा, हाला कि आपके पारिवारिक जीवन में कुछ परिशानी हो सकती है। आपके लिए साल 2024 के शुरुआत बिजनस में अच्छे लाब के साथ होगी। साल के अंतिम 6 महीने और भी बहतर होंगे और बिजनस लाब दायक होगा। आप भरपूर धन कमा सकते हैं, भरपूर धन जमा कर सकते हैं। नौकरी वाले जातकों के लिए साल का दूसरा भाग अधिक लाब दायक होगा। आपको करियर में शांदार ग्रोथ और इंक्रिमेंट देखने को मिल सकता है, आपके सितारे भी इस सार प्रमोशन के संकेत दे रहे हैं। आप और आपके सीनियर्स के बीच कुछ गलत फैमिया हो सकती हैं, लेकिन आप पूरी इमानदारी के साथ उनसे निपटने में सफल रहेंगे। इसलिए आपको सावधान रहना होगा, आपको अपने उन कलीग्स का सहीयोग मिलेगा, जिनके साथ आपके फ्रेंडली रिष्टे बन सकते हैं। साल 2024 में आपकी विद्यस सिती बहुत स्थिर रहेगी, पिछली निवेश का फल अविश्वसनिय होगा और आप खुद को बहुत मजबूत आर्थिक सिती में देखेंगे। इस समय के दोरान शेर आपको अच्छा मुनाफ़ा देंगे और शेरों से जुड़ा हर निवेश जैसे म्यूच्वल फंड आपको मुनाफ़ा देगा। आप धन कमाने में सक्षम होंगे और अपनी सैलरी या लाब से परियाप्त धन की बचत भी कर पाएंगे। आप फिजूल खर्ची पर रोक लगाने में सक्षम होंगे और इस साल विदेश यात्रा या लंबी यात्रा की संभावना है। आप सोलो ट्रिप पर भी जा सकते हैं। जब रिश्टों और प्यार की बात आती है तो married couples who are live in relationship वालों के लिए साल 2024 साधारन होगा। साल की शुरुवाती महीनों में समस्याएं और गलत फेहमिया रहेंगी। कुछ बातों को लेकर आपके बीच तीखी बातचीत और बहस हो सकती है। जल्द ही आपको अपनी गलतियों का एहसास होगा और आप उस पर काम करने की कोशिश करेंगे। Married और Live-In Couples के लिए साल का दूसरा भाग काफी बहतर रहेगा। आप एक दूसरे के विचारों को गहराई से समझेंगे और रिष्टों की बहतरी के लिए प्रयास करेंगे। अद्भुत रिष्टा साजा करेंगे। आप नए दोस्त बना सकते हैं जो उस समय आपकी मदद करेंगे जब आपको आराम की आवशक्ता होगी। एक और अच्छी बात ये है कि साल भर कोई भी शत्रू आपको परिशान नहीं करेंगा। कुछ कॉंपटीटर आपकी छवी खराब करने और आपके काम में दखलंदाजी करने की कोशिश करेंगे लेकिन उसमें सफल नहीं हो पाएंगे। आपके पारिवारिक जीवन की बात करें तो कुछ गडबडी और गलत फेहमिया होंगी जिससे परिवार के सदस्यों के बीच नकरात्मक्ता और कटूता आ सकती है। आपको सरहा दी जाएगी कि किसी भी बहस में ना पड़ें और चितना हो सके नकरात्मक्ता को विरोध से दूर करें। गाये को गुड़ खिलाएं। प्रतियेक शनिवार को उकवास करना शुरू करें और मांसा हारी भूजन वा शराब से बचें। अपने शिक्षकों का आशिरवाद लें और उनके साथ अधिक से अधिक बातचीत करने का प्रयाज करें। हर दिन सूर्य नमस्कार करना शुरू करें। वैसे तो सिंग राशी वाले साल 2024 में अपनी लव लाइफ को इंजॉई करेंगे पर फिर भी क्या आपकी अपने पार्टनर से चोटी चोटी बातों पर बहस हो रही है तो अभी जाने इसकी वज़ा और समाधान। आस्रो यूगी आप पर हिंदिया के बेस्ट आस्रो लॉजर से कंसल्ट करें जहां नई यूजर्स के लिए फ्री है पहली कॉल। तो आएए सबसे पहले जाननेते हैं साल 2024 में कैसी रहेगी सिंग राशी वालों की लव लाइफ। दे रहा है सिंग राशी के जातकों में साल भर रुमांस और कामुकता बनी रहेगी जो अन्मारिट कपल्स इस साल रिष्टे की तलाश में हैं उन पर गुरु की क्रपा होगी विशेश रूप से साल के पहले भाग में मैरिट कपल्स साल के शिरुवाती कुछ महीनों में पहले भाग में आपकी मैरिट लाइफ में काफी उथल पुथल रहेगी आपकी बाते गलत समझी जा सकती हैं यह या तो कम्यूनिकेशन गैप के कारण हो सकता है या बहस भरी बातचीत के तोरान गलत शब्दों के इस्तमाल के कारण हो सकता है आपका पार्टनर आपकी आपकी जाने के बारे में नहीं सोचेंगे जैसा कि सितारे संकेत दे रहे हैं शारारेक और मांसिक अलगाव भी हो सकता है शाल्रेक अलगाव का मतलब है कि आप या आपका पार्टनर फिर से रिफ्रेश होने के लिए अकेले यात्रा कर सकते हैं और अपनी भावनाओं को और आपके पार्टणर अपने काम में व्यस्त रहेगा लेकिन इस तरह की चीज़ें साल के पहले भाग में ही होगी मई में गुरू के आपके दसवे भाव में गोचर करने से चीज़ें आन्तताव बहतर होने लगेंगी आप समझ पाएंगे कि आपका पार्टनर आपसे क्या चाहता है और आप में compatibility की कहां कमी है आपका पार्टनर पर यही समझेगा और यदि आप living relationship में हैं तो married life और साथ रहने के बारे में सकारात्मक बाचीत हो सकती है और आप सभी गलत फेहमियों को दूर भी कर सकते हैं इस समय आपको अपने वैवार और गलत शब्दों के लिए माफी मागनी पड़ सकती है सिंग राशी के होने के नाते यह आपके लिए मुश्किल होगा लेकिन रिष्टे और अपने पार्टनर की भलाई के लिए आपको अपने हैंकार को अलग रखने की सलहा दी जाती है अब बात करते हैं सिंग राशी के unmarried जातकों की unmarried जातक जो इस साल शादी करने की योजना बना रहे हैं उन्हें थोड़ा इंतजार करना पड़ सकता है क्योंकि शनी आपके सब्तमभाव में विराजमान है शनी पहले से ही आपके लिए एक अशुब ग्रे हैं और आपकी राशी के स्वामी सूर्य का शत्रू है ये बहुत सारे रुकावटें पैदा करता है यदि आप इस साल शादी करने की योजना बना रहे हैं और Arrange Marriage कर रहे हैं तो आपको सलाव दी जाती हैं कि आप उस व्यक्ति को अच्छी तरह से जान ले और सगाई करने से पहले ही उसके साथ हर बात पर चर्चा कर ले आपको ये भी सलाव दी जाती है की शादी करने से पहले कुछ समय बिताएं ताकि सब कुछ साफ हो जाए और आप दोनों एक दूसरी की आदतों, अतीत और भावनाओं के बारे में जान सकें। Unmarried Couples और Love Relations वाले लोगों के लिए साल 2024 थोड़ा मुश्किल हो सकता है, आपके रिष्टे में एक मजबूत आकर्शन रहेगा और आप पूरे साल अपने पार्टनर के साथ रहेंगे। ऐसे बहुत सारे आकर्शक पल होंगे जहां आप अपने पार्टनर को अपने आस पास पा कि आप विदेश यात्रा की योजना बना सकते हैं और यदि विदेश यात्रा नहीं तो अपने पार्टनर के साथ अपने घर से कहीं दूर लंबी यात्रा की योजना बना सकते हैं। यात्रा आपके रिष्टे के लिए नए आयाम खोलेगी और आप उन भावनाओं का अनु कोशिश नहीं करेगा यहां तक कि अगर कोई आपके रिष्टे में दखल देने की कोशिश करता है तो भी आप दोनों उस व्यक्ति को दूर करने में सक्षम होंगे और अपने बंधन का आनंद लेंगे आपके बीच प्यार आपसी समझ होगी आप दोनों एक साथ अपने भविश्य के बारे में सोचेंगे इस साल आप शादी करने का प्लान भी बना सकते हैं दोनों पक्षों के परिवारों को शुरू में कुछ परिशानी हो सकती है लेकिन आखिरकार चीज़े सुलच जाएंगी और इस साल शादी से जुड़ी रसमे भी हो सकती हैं अब इस साल आपकी लव लाइफ के लिए ग्रहों के गोचर पर नजर डालते हैं जनवर और नवंबर ऐसे महिने होंगे जब आप अपने पार्टनर के साथ सबसे प्यारे पल बिताएंगे दिसंबर का महीना रिष्टों में कुछ खटास लेकर आ सकता हैं लेकिन कुछ खास नहीं मैरेट कपिल्स के लिए अगस्त और सितंबर साल के सबसे अच्छे महीने रहेंगे लेकिन सितंबर में ही सकरात्मक बाचीत करने की कोशिश करें और नकरात्मकता को किनारे रखतें चलिए अब आपको लव आए नमा का 108 बार जाप करें हर शनिवार को पीपल के पेड़ पर जल चड़ाएं और पेड़ के पास सरसों के तेल का दीपक जलाएं गाये को गुड़ खिलाएं अगर आप अपनी लव लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं तो अभी हमारी आस्ट्रो योगी कंसल्ट करें जहां नए यूजर्स के लिए पहली कॉल है बिल्कुल फ्री आए आगे जानते हैं कि साल दोहजार चॉबिस में आपके विशाई जीवन का भविश्य क्या होगा आप काम और अपनी प्रोफेशनल शेत्र की बात आने पर बहुत ही फोकस्ड और मेहनती होने के के लिए जाने जाते हैं आप आम तोर पर अग्रेसिव होते हैं हमेशा अपने लक्षव मुनाफे को लेकर आश्वस्त रहते हैं आपकी रनीतियां बहुत सपष्ट हैं और आप हमेशा अभूत पूर्व परणाम देने के लिए तक पर रहते हैं सिंग राशी के जातकों के के लिए साल 2024 बहुत संतोर शनक रहेगा इस साल आप अपने लक्षे और लाब को प्राप्त करने में सक्षम होंगे नौकरी वाली जातकों के लिए साल 2024 करियर ग्रोथ के मामले में काफी सफल रहेगा साल का पहला भाग काफी स्थिर रहेगा और कुछ ऐसे शन भी आ सकते है जब आपको लगेगा कि आप सिर्फ काम कर रहे हैं और परणामों के मामले में कहीं भी नहीं पहुँच पा रहे हैं सिंग राशी के जातकों को सलहा दी जाती है कि आप हार न माने और महनत करते रहें क्योंकि साल 2024 की दूसरी छमाही में आपके लिए काफी चीज़ें इंतजार कर रहे हैं इस बात की प्रबल संभावना है कि साल 2024 के शिरुवाती महीनों में नौकरी में ट्रांसफर हो सकता है और ये आपके करियर के लिए बहुत फाइदे मंद होगा यदि आप अपने नौकरी बदलने या जहां आप अभी हैं वहां से ट्रांसफर करने की योजना बना रहे हैं तो साल 2024 का पहला भाग अनुकूल होगा प्रांसफर करते समय कुछ बाधाएं आ सकती हैं लेकिन आप सभी बाधाओं को पार करने और एक बहतर शिरुवात की और अपना रास्ता बनाने में सक्षम रहेंगे यदि आप विदेश जाने या विदेश में बिजनस करने की योजना बना रहे हैं तो ये एक अच्छा समय रहेगा एक मई 2024 को ब्रहस्पती के आपके दस्वे भाव में गोचर करने से आपको अपने करियर में अविश्वस्निय परणाम दिखाई देने लगेंगे आपको अपने ओफिस में एक मजबूत पद और प्रमोट भी किया जा सकता है कुछ शत्रू होंगे जो आपकी प्रमोशन प्रक्रिया में बाधा डालेंगे और आपके खिलाफ कुछ शड़यंत्र भी हो सकते हैं लेकिन आपको उनके बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है क्योंकि आप अपने सभी शत्रों पर विजय प्राप्त करने में सक्षम होंगे और आपका कोई कॉम्पटीटर नहीं होगा जब बात आपके प्रमोशन, लक्षयों या काम से जुड़ी किसी भी चीज की आती है तो आपके सामने एक और बाधा आ सकती है वो है कि आपकी जादा सोचने की प्रवृत्ती इससे उबरने के लिए सिंग राशी के जातकों को अपनी रन्नीतियों में अत्यदिक उत्साह से बचते हुए व्यवहारिक और यथार्थवादी दृष्टी कोण अपनाने की सलह दी जाती है अगर आप बिजनस के शेतर से जुड़े हैं तो व्यवसाइक शेतर में सिंग राशी के जातकों के लिए ये साल बहुत ही अच्छा रहेगा और लाब बहुत स्थिर रहेगा व्यापार सामान्य रूप से चलेगा विदेशों में व्यापार अधिक लाबदायक हो सकता है गामिन्स, माइनिंग, मेटल, स्टील और अन सभी वस्तूं से संबंदित बिजनस साल 2024 में बहतर रिटर्न देंगे साल भर कुछ बाधाये आ सकती हैं जिने दूर करने के लिए एक व्यवस्तित दृष्टी कोण अपनाना होगा आपको कूटने तक रूप से सोचना होगा और अपने सभी कॉम्पटीटर और सरकार द्वारा पेश की जाने वाली व्यापार बाधाओं पर विजय प्राप्त करने के लिए अपनी व्यवसाइक समझ और साहसिक रवये का उप्योग करना होगा मुनाफे में कोई नुकसान नहीं है लेकिन पैसे को आप तक पहुँचने में थोड़ा समय लग सकता है बिजनस में नए लोगों के लिए व्यापार की पूरी प्रक्रिया इस साल धीमी रहेगी और कुछ भी नयान ना होने की उमीद है साल का पहला भाग व्यापार के लिए साल के दूसरे भाग के तुलना में अधिक लाब धायक रहेगा ये ध्यान देने वाली बात है कि ये साल लाब के मामले में नकरात्मक नहीं होगा बलकि बहुत स्थिर और सब भी रहेगा व्यापार में लाब बढ़ाने के लिए आपके पूर्ण सपोर्ट, कड़ी महनत और बिजनस में निरंतर सुधार की आवशक्ता होगी ये साल विध्यारतियों के लिए अध्भुद रहेगा जब ध्यान और सपोर्ट की बात आती है तो साल की पहली छमाही शांदार होगी आप काफी महनती और अपनी पढ़ाई व अपने लक्षे के प्रती कमिटेड रहेंगे साल की दूसरे भाग में खास कर मई 2014 से आपको अपनी लगन का पूरा परिणाम देखने को मिलेगा यदि आप किसी प्रतीयोगी परिक्षा में शामिल हो रहे हैं तो उसमें आप सफल होंगे यदि आप उच अद्धियन के लिए किसी कॉलेज के बारे में विचार कर रहे हैं तो आपको आसानी से बिना किसी जंचट के एडमीशन मिल सकता है केवल एक चीज जो आपको सुनिश्चित करनी है वो है लगातार कड़ी मेहनत क्योंकि इसके बिना शनी आपको किसी भी परिक्षा में सफल नहीं होने देंगे आईए नजर डालते हैं इस साल करियर पर प्रभाव डालने वाले ग्रहों के गोचर पर प्राइवेट नौकरी करने वाले या सरकारी नौकरी करने वाले जातकों के लिए मई दो हजार चॉबिस का महिना सबसे अधिक लाब दायक रहेगा व्यापार करने वाले जातकों को जून के महीने में व्यापार में सबसे अधिक मुनाफ़ा होता हुआ दिखाई देगा विध्यार्थियों के लिए एप्रिल और जून ऐसे महीने होंगे जब आप देखेंगे कि आपके सभी परणाम सकरात्मक होंगे और आप अपने लक्ष तक अधिक कुछलता से पहुचेंगे अब आपके करियर के लिए कुछ जोतिशिय उपाय जान लेते हैं जो इस साल आपके लिए मददकार साबित होंगे अगर आप अपनी लाइफ में किसी समस्या का सामना कर रहे हैं तो अभी हमारी आस्रोयोगी आप पर जाकर इंडिया के बेस्ट आस्रोलोजर से कंसल्ट करें जहां नए यूजर्स के लिए पहली कॉल फ्री है या फिर आस्रोयोगी.com पर हमसे संपर्क करें तो आईए अब बात करते हैं कि साल 2024 में आपकी वित्य स्थिती कैसी होगी आप इस साल अपने फिनांस को लेकर बहुत संतुलित हो सकते हैं कभी-कभी पैसे खर्च करने में भी बहुत सोचते हैं और कभी-कभी आप अपनी बचत को लेकर बहुत सतर्क रहते हैं आम तोर पर आप अपनी जीवन की गुणवत्ता को सुधारने और अपनी उदार्ता दिखाने के लिए धन खर्च करते हैं आम तोर पर आपके पास बचत का सही मिश्रन होता है और यही कारण है कि आप जीवन भर आर्थिक रूप से स्थिर रहते हैं सिंग राशी के जातकों के लिए ये साल वित्य रूप से बहुत ही संतोष चनक रहेगा आपके दूसरे भाव पर प्रहस्पती की दृष्टी होने से आप इस साल बड़ी मात्रा में धन संचय करने में सक्षम होंगे राहू आपको शेहर वजार से अच्छे रिटर्न का आशिरवात देंगे सिंग राशी के लोगों की कुंडली में एक भी ऐसा योग नहीं बन रहा जो नगती की कमी और दिवाले पन की आशंका को दर्शाता हो आप फालतू की चीजों पर भी अपना पैसा खर्च करेंगे आप कुछ पैसा बचा भी पाएंगे और निवेश भी कर पाएंगे कुछ निवेश आपके लिए जोखिम भरे होंगे जबकि अन्य आपको भारे रिटर्न देंगे आपके लिए इस साल व्रिधी का प्रभल भविश्यवानी की जा रही है साल के दूसरे भाग में इंक्रिमेंट और कमपनी के लिए आपके द्वारा किये गए काम सफल होंगे सितारे भी प्रमोशन के संकेत दे रहे हैं बिजनिस व्रिधी और प्रमोशन दोनों ही अनुकूल रहेंगे और आपके फिनांस को मजबूर बनाएंगे व्यवसाइक शेत्र के जातकों के फिनांस के मामले में ये साल बहुत स्थिर रहेगा आपको कोई बोज या कमी महसूस नहीं होगी साल की दूसरी चमाही में आपकी कुल संपत्ती में व्रिधी होगी और साल की पहली चमाही स्थिर रहेगी साल की दूसरी चमाही में आप जो व्रिधी देखेंगे वो गतिशील होगी और आप अपने bank balance को लेकर बहुत सुरक्षित महसूस करेंगे सिंग राशी के जातकों को सलहा दी जाती है कि आप साल भर प्रहस्पती की क्रपा के लिए दान कुन्य में शामिल रहें यदि साल के पहले भाग में आपका पैसा कहीं अटक जाता है जैसे किसी व्यापार में या फिर अपने किसी जानने वाले को आपने उधार दे रखा है आपका पैसा फस गया है तो दूसरे भाग में आप उस पैसे को वापस पाने में सफल होंगे सिंग राशी के जातकों के लिए साल 2024 में पार्टनर्शिप उचित नहीं है आपके पार्टनर के साथ हमेशा जोखिम रहेगा आपका पार्टनर इमानदारी और महनती रवईये के साथ आपके प्रती विनम्र और वफादार हो सकता है लेकिन फिर भी किसी छोटी सी गल्ती की वज़़े से बड़ा नुकसान हो सकता है इसलिए यदि आप पार्टनर्शिप बिजनस में हैं तो ये सलहा दी जाती है कि हर चीज की दुबारा जाच करें और किसी भी चीज के लिए अपने पार्टनर पर निर्भर ना रहें पार्टनर की और से बेमानी का कोई संकेत नहीं है लेकिन गलत फैमी और बहस हो सकती है जो व्यापार को धीमा कर सकती है यदि आप अपने लाइफ पार्टनर के साथ पार्टनर्शिप के बिजनस में हैं तो ये द्रड़ता से सलहा दी जाती है कि हड़बड़ी में कोई निर्णे ना लें सिंग राशी के जातकों के लिए अपने पार्टनर्स पर भरोसा करना अनिबारे हैं लेकिन हमेशा नजर बनाए रखें क्योंकि कई बार ऐसा भी हो सकता है जब आपके पास बिजनस के लिए अधिक तिलचस्प और बहतर विचार हों जो अधिक मुनाफ़ा दे सकें पैतरिक संपत्ती या उपहार के मामले में ये साल बहुत अनुकूल रहेगा आप बिना किसी बाधा के संपत्ती या किसी भी प्रकार का उपहार प्राप्ट करने में सक्षम होंगे समस्या आपकी अपनी अपेक्षाओं के साथ हो सकती है आप वास्तव में जो प्राप्ट क करने के बारे में सोच रहे हैं तो ये भी जान लेते हैं कि ये साल कितना लाबकारी होगा निवेश के लिए ये साल शांदार रहेगा आप अपने पिछले निवेशों से विशेश रूप से शेयर बाजार और मूचिल फंड में कुछ बहुत अधिक रिटर्न प्राप्तिप करने में सक्षम होंगे इंट्रा डे और स्विंग ट्रेडिंग आपके लिए फायदे मंद रहेगी लेकिन वे अभारिक रहें और लालच ना करें आपका लालच ही आपको घाटे की और ले जाएगा यहां तक कि लंबी अवधी के ब्लू चिप निवेश भी इस साल आपके लिए बहुत फायदे मंद रहेंगे तो कुल मिलाकर शेयर बजार में या स्टॉक से संबंधित सभी निवेश उधारन के लिए म्यूच्वल फंड 2024 में सिंग राशी के जातकों के लिए आकर शक होंगे संपत्ति या भूमी में निवेश की सलह नहीं दी जाती हो सकता है कि आने वाले सालों में आपको बहतर संपत्ति मिल सके लेकिन इस साल संपत्ति में किया गया निवेश आपके लिए फायरे मंद नहीं हो सकता है किसी भी निवेश से पहले बजार पर शोध करने और उचित परामर्ष लेने की सला दी जाती है आईए इस साल सिंगराशी के जातकों के लिए ग्रहों के परिवर्तन पर नजर डालते हैं व्यवसाई शेत्र के जातकों के लिए जून सबसे अधिक लाब और रिटर्न देने वाला महीना रहेगा मार्च भी वो महीना हो सकता है जब आप अपने निवेश से अच्छे रिटर्न की उमीद कर सकते हैं नौकरी पेशा जातकों के लिए मई और अगस्त ऐसे महीने होंगे जब आप अपने लक्षों को प्राप्त करने और वेतन व्रधी प्राप्त करने में सक्षम होंगे अब आपके वित्त के लिए कुछ जोतिशे उपाय जान लेते हैं जो इस साल आपके लिए मददकार साबित होंगे गायों को प्रति दिन हरी घास खिलाना शुरू करें पहली रोटी हमेशा गाय के लिए अलग रखें रोजाना सुभे सबसे पहले सौफ खाना शुरू करें अपने शिक्षकों का आशिरवाद लें और उनके साथ अधिक से अधिक बाचीत करने का प्रयास करें क्या आपको बार-बार हो रहा है बिजनस में नुकसान तो अभी हमारी आस्ट्रयोगी आप पर चाके इंडिया के बेस्ट आस्ट्रोलोजर से कंसल्ट करें जहां नए यूजर्स के लिए पहली कॉल फ्री है या फिर आस्ट्रयोगी.com पर हमसे संपर्थ करें तो आईए अब जानते हैं साल 2024 में आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा आप अपने परिवार और अपने घर के प्रती बहुत शक्तिशाली दुश्टिकोन रखते हैं ये अपने विचारों को अपने घर में सभी तक पहुँचाने में जिजगते नहीं हैं और यहां तक की अपने घर के मामले में किसी की दख्लंदाजी भी बरदाश नहीं करते हैं कभी-कभी अपने एहंकार और दबंग रवये के कारण उन्हें अपने घर में समस्याओं और नकरात्मक्ता का सामना करना पड़ सकता है साल 2024 सिंग राशी वालों के लिए पारिवारिक जीवन के लिहाज से उतना अच्छा नहीं रहेगा साल के पहले भाग में खासकर शुरुवाती महीनों में परिवार के सदस्यों के बीच काफी नकरात्मक्ता और कटूता रहेगी ऐसे शड़ भी आ सकते हैं जब आप अपनी मा के साथ और कभी-कभी अपने पिता के साथ भी तीकी बहस में पढ़ जाएंगे आप काम में इतने व्यस्त रहेंगे कि आप अपने परिवार के साथ समय नहीं बिता पाएंगे और मुद्दों को नहीं सुलजा पाएंगे साल दोहजार चौबिस के शिरुवाती महीनों में कम्यूनिकेशन गैप होगा एक मई को ब्रहस्पती के दस्वे भाव में गोचर के साथ ये शनी और राहू के हानिकारग प्रभावों को बेशर करतेगा एक संभावना है कि अंततव परिवार के सदस्यों के बीद संबंद शांती पूर्ण और सौहार्ध पूर्ण बनेंगे इस समय गलत वहमी और बहस कम होगी आप एक साथ बैठ कर मुद्धों को सुलजाने में सक्षम होंगे अपने सुभाव और अपने लहजे का ध्यान रखने की सलहा दी जाती है जब आप अपने परिवार के सदस्यों से बात करें तो एहंकारी ना बनें ये सही समय है कि आप उनके हित में भी काम करना शुरू करें साल के पहले भाग में आप अपने घर में आराम महसूस नहीं कर पाएंगे लेकिन मसलों के सुलजने से आप अपने घर में मात्र सुख और सुरक्षा महसूस करेंगे सितारे संकेत कर रहे हैं कि साल के पहले भाग में आप परिवारिक यात्रा पर जा सकते हैं married couples भी साल के दूसरे भाग में एक दूसरे के साथ अधिक सहच महसूस करेंगे साल के पहली छमाही परिशान करने वाली हो सकती है और उतार चड़ाव भी हो सकते हैं आपके परिवार और आपके married life की हर समस्या आपके बंधन को पहले से अधिक मजबूत बनाएगी बस शांत और संयमित रहें और परिवार में सभी से विनम्र और कोमल लहजे में बात करें इस साल परिवार की आर्थिक स्थिती स्थिर रहेगी आप अपने घर को फिर से सजाने की योजना बना सकते हैं लेकिन इसमें बहुत सारी रुकावटे होंगी और सदस्यों की राय एक दूसरे से मेल नहीं खाएगी इसलिए इसमें देरी हो सकती है मद्भेदों के कारण परिवार इस साल को इनिवेशन नहीं करेगा यदि आपका संयोक्त परिवारिक बिजनिस है तो आपके लिए ये महत्वपूर्ण है कि बिजनिस में परिवार के किसी भी सदस्यों को कम न समझें और किसी पर हावी न हो उन्हें बोलने दें और अपनी रन्नीतियों को भी रखने दें फिर बिजनिस के बारे में हर चीज़ पर चर्चा करें पैत्रिक संपत्ति के उत्तर अधिकार को लेकर कुछ कहा सुनी हो सकती है पूरे परिवार द्वारा आपसे ये उमीद की जाएगी कि आप समझदारी से निर्ने ले अब आपके पारिवारिक जीवन के लिए कुछ जो दिशिय उपाय जान लेते हैं इस साल आपके लिए मददगार होंगे आप बैठक कक्ष में दक्षिर्व पशिम दिशा के मध्य में सेंधे नमक का दीपक जाएं और खिड़की पर पीले परदे लगाएं रोज सुभः थोड़ा शहद खाना शुरू करें प्रतेक शनिवार की शाम को शनीदेव को सरसो का तेल और काले तिर अर्पित करें रोज सुभः हनुमान चालिसा का पाठ करें या परिवार में बार-बार हो रहे हैं जगडे और उससे आप हो गए हैं परिशान हमारी आस्रोयोगी आप पर जाके इंडिया के बेस्ट आस्रोलोजर से कंसल्ट करें जहां नए यूजर्स के लिए पहली कॉल फ्री है या फिर आस्रोयोगी.com पर हमसे संपर्प करें थन्यवाद अपने 2023 के बारे में जानने के लिए आज ही डाउनलोड करें आस्रोयोगी पहला कंसल्टेशन बिल्कुल फ्री